क्या आपने कभी सोचा है कि एक इंसान कितनी गर्मी सह सकता है? गर्मी जो हमारे शरीर को पिघला दे, पसीने से तर-बतर कर दे और यहाँ तक कि जान भी ले ले। आज हम जानेंगे कि एक इंसानी शरीर अधिकतम कितनी गर्मी झेल सकता है और क्या होता है जब तापमान असहनीय हो जाता है। चलिए शुरू करते हैं। इंसानी शरीर का सामान्य तापमान होता है अट्ठानवे दशमलव नौ डिग्री फ़ारेनहाइट, यानी लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस। हमारे शरीर में एक खास तंत्र होता है जिसे हम होम्योस्टेसिस कहते हैं। होम्योस्टेसिस एक ऐसा तंत्र है जो हमारे शरीर के अंदर के तापमान को स्थिर बनाए रखता है। जब बाहरी तापमान बढ़ता है तो हमारा शरीर पसीना निकालता है, जिससे हमारी त्वचा की सतह से गर्मी बाहर निकल जाती है। वहीं जब बाहरी तापमान घटता है तो हमारा शरीर कांपने लगता है, जिससे शरीर में गर्मी पैदा होती है और शरीर का तापमान संतुलित रहता है। वैज्ञानिकों के अनुसार इंसान 42 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान सह सकता है, लेकिन जब तापमान 45 डिग्री के पार पहुंच जाता है तो हमारे शरीर में कई समस्याएं शुरू हो जाती हैं, जैसे ब्लड प्रेशर कम होना, बेहोशी और घबराहट। और अगर तापमान 50 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर चला जाए तो यह जानलेवा हो सकता है। जलवायु परिवर्तन के कारण दुनिया भर में तापमान तेजी से बढ़ रहा है। लंदन स्कूल ऑफ हाइजीन की रिपोर्ट के अनुसार 2050 तक गर्मी से होने वाली मौतों में दो सौ सत्तावन प्रतिशत तक की वृद्धि हो सकती है। पिछले कुछ वर्षों में भारत में भी गर्मी से होने वाली मौतों में 55% की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। तो क्या करें जब गर्मी असहनीय हो जाए? हमेशा हाइड्रेटेड रहें, छांव में रहें और जरूरत पड़ने पर कूलर या एसी का इस्तेमाल करें। अत्यधिक गर्मी में बाहर निकलने से बचें और अपने शरीर को ठंडा रखने की कोशिश करें। हमारा शरीर एक अद्भुत मशीन है, लेकिन इसकी भी कुछ सीमाएं हैं। गर्मी से बचाव के उपाय अपनाकर हम खुद को सुरक्षित रख सकते हैं। तो दोस्तों, इस भयंकर गर्मी में अपना ख्याल रखें और सुरक्षित रहें। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। जल्द मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।